Chhattisgarh विधानसभा के विशेष सत्र में पारित हुए आरक्षण विधेयक पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल का बयान सामने आया। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा, BJP के लोग राज्यपाल पर दबाव बनाए हुए हैं, BJP आरक्षण विरोधी है, राज्यपाल भोली और निश्चल महिला है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा, राज्यपाल को विधेयक पर हस्ताक्षर करने चाहिए। वहीं इस मामले में मंत्री अनिला भेड़िया ने कहा कि जनता समझ गई है कि आखिर राज्यपाल साइन क्यों नहीं कर रहे। उन्होंने कहा कि पता नहीं राज्यपाल की सोच और मजबूरी क्या है, शायद बहुत दबाव में है इसलिए ऐसा कर रही हैं। उन्होंने कहा कि साइन नहीं हुए तो आगे की रणनीति पर विचार किया जाएगा। वहीं BJP नेता Dharamlal Kaushik ने कहा कि BJP आरक्षण की पक्षधर है, विधेयक का समर्थन उन्होंने भी किया है। ये भी कहा कि राज्यपाल जो ये कर रही हैं उससे राज्य सरकार को उत्तर देकर संतुष्ट करना चाहिए ताकि विधेयक दोबारा कोर्ट में ना जाए।
जो राज्यपाल ये कहे कि मैं तुरंत हस्ताक्षर करूंगी, अब वो किंतु परंतु लगा रही है। इसका मतलब ये है कि वो तो चाहती थी, भोली महिला है, आदिवासी महिला है और निश्चल भी है, लेकिन जो भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं जो दबाव बना कर रखे हैं, उस कारण से उनको फिर किंतु परंतु करना पड़ा। मैं तो केवल आदिवासी के लिए बोली थी। आरक्षण का बिल जो है कि एक वर्ग के लिए नहीं होता, आरक्षण सभी वर्गों के लिए होता है जो प्रावधान है।
अब पता नहीं राज्यपाल पहले बोले तुरंत कानून विधेयक पेश करो, मैं तुरंत दस्तखत कर दूंगी। अब पता नहीं क्या उनकी सोच है और क्यों करना नहीं चाह रही है, वो तो राज्यपाल बताएंगे। पर Chhattisgarh के जनता भी इनको समझ रही है क्यों नहीं कर रहे हैं। राज्यपाल जी बहुत दबाव में रहने के कारण ऐसा हो सकता है, इस तरह का मैडम कर रही होंगी।
राज्यपाल यदि चाह रही है तो सरकार को उस बारे में उनसे चर्चा भी करनी चाहिए और बतानी भी चाहिए। यदि कोई कोर्ट गया तो क्या स्थिति बनेगी कि कोर्ट से उसको स्टे ना हो। एक बार जो कोर्ट के माध्यम से लोगों को नुकसान हुआ है, दोबारा वो स्थिति Chhattisgarh में निर्मित ना हो।